आज हम Chilli Cheese Toast बनाएँगे और बच्चों को तो ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। एक बार आप इसे बनाएँगे, पिज़्ज़ा से कम नहीं है और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। इसे बनाने के लिए हमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं होती है, घर में जो सामान है उसी से ये बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। इसके लिए हम एक कढ़ाई लेते हैं, कढ़ाई में हम एक आधा छोटा चम्मच घी ले लेते हैं। इसके बाद में प्याज ली है, एक प्याज है जिसे हमने बारीक टुकड़ों में काट लिया है, उसे हम यहाँ ऐड कर देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके बाद में एक शिमला मिर्च ली है जिसे भी हमने टुकड़ों में काट लिया है और उसे भी हम यहाँ डाल देते हैं। डालने के बाद में हम इसमें एक टमाटर लेंगे, टमाटर को भी हम छोटे पीसों में काट लेंगे। इसके जो अंदर के बीज हैं उन्हें हमने बाहर निकाल दिया है। और दो हरी मिर्च ली है जिन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में हमने यहाँ काट लिया है, उसे भी हम यहाँ डाल देते हैं। हल्का सा सोटे करना है, ज़्यादा पकाना नहीं है। इस तरह से हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए चलाएँगे। इसके बाद में अब हम इसमें कुछ मसाले हैं उन्हें भी हम यहाँ एक एक करके इसमें डाल देते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर काला नमक ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच हम यहाँ काला नमक ऐड कर रहे हैं। उसके बाद में हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर लेंगे। ये आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है, क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली थी इसलिए इसकी मात्रा आप कम रख सकते हैं या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसके बाद सफ़ेद नमक है उसे भी हम ले लेंगे, वो भी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है, हम यहाँ डाल देते हैं। इसके बाद में अब हम क्या करते हैं, इसमें काली मिर्च पाउडर डालेंगे। एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर हम इसमें डाल देते हैं। काली मिर्च पाउडर डालने के बाद में अब मैं यहाँ पर पिज़्ज़ा हर्ब्स डाल देती हूँ। इससे इसका जो टेस्ट होता है बहुत ही अच्छा आता है और बिल्कुल पिज़्ज़ा के जैसा ही ये लगता है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक छोटे चम्मच इसे भी डाल दिया है। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद में अब मैं इसमें जो चीज़ होता है उसे इस तरह से कद्दूकस करके इसमें डाल देती हूँ और अच्छे से हम इसे स्पैचुला से मिला लेंगे। मिलाने के बाद में अब हम इसे हल्का सा जब ये ठंडा होगा उसके बाद में इसे छोड़ देते हैं एक तरफ और दो ब्रेड ले लेते हैं। इनके ऊपर हमें तैयार करना है। हम यहाँ पर केचप ले लेते हैं। अगर आपके पास में पिज़्ज़ा सॉस हो तो आप उसे भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ केचप लिया है, उसमें मैं यहाँ लाल मिर्च पाउडर डाल देती हूँ, साथ में काला नमक, काली मिर्च हम इसमें ऐड कर देंगे और जो पिज़्ज़ा हर्ब्स हैं उसे भी इसमें हम यहाँ डाल देते हैं। इसको बनाने से इसका जो चिली टोस्ट का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है, तो इसलिए हम यहाँ इस तरह से इसे तैयार कर रहे हैं। इसे अच्छे से अब हम चम्मच की सहायता से इन्हें मिला देंगे और इसमें क्या करेंगे कि एक छोटा चम्मच सोया सॉस और ऐड कर देंगे, उससे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम चम्मच से इसे अच्छे से चला लेते हैं।
मिलाने के बाद में अब हमने जो ये ब्रेड ली थी उनके ऊपर इस तरह से इसे फैला देंगे। चम्मच की हेल्प से इसे चारों तरफ से हम इस तरह लगा देते हैं। दोनों ब्रेडों पर हम यहाँ लगा देंगे। ब्रेड पे लगाने के बाद में अब हमने जो स्टफिंग तैयार की थी ना, उसे हम इसके ऊपर फैला देते हैं। चम्मच की सहायता से इस तरह से आराम आराम से हम इन्हें फैला देंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी है और आप अगर बच्चों को ब्रेकफास्ट में इसे बनाएंगी तो बहुत ही अच्छा लगेगा। वो बच्चे सारे के सारे चट कर जाएंगे क्योंकि ये बहुत अच्छी रेसिपी है। इसके बाद में हमने इस तरह देखिए इस तरह से इसे फैला दिया है। अब हम इसके ऊपर क्या करते हैं, वो जो चीज़ था उसे हम कद्दूकस करके इनके ऊपर धीरे धीरे से इस तरह से फैला देते हैं। अगर आपके पास में कॉर्न हो तो आप कॉर्न भी डाल सकते हैं या वैसे जो चीज़ है उसे आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ मोज़रेला चीज़ लिया है तो मैं उसे कद्दूकस करके डाल रही हूँ। अब हमने इस तरह से तैयार कर लिया है। अब तैयार करने के बाद में अब हम इसे एक पैन लेंगे और उसे मीडियम टू लो फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख देंगे। साथ में एक छोटे चम्मच घी भी ले लेते हैं ताकि हमारी ब्रेड रखने पर जले नहीं। अब हम क्या करते हैं, इन्हें दोनों जो ब्रेड हमने तैयार की थी उनको इसके ऊपर रख देते हैं और बिल्कुल लो फ्लेम पर इन्हें हम दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। बिल्कुल ये आपके ओवन के जैसे ही काम करेगा। अब हम इसे रखने के बाद में दो से तीन मिनट के बाद में एक बार इसे चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद में जब हमारा ये चीज़ पिघल जाएगा तो हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार है। ये देखिए बिल्कुल एकदम रेडी है और इस तरह से आप cheese chilli toast तैयार कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी रेसिपी है और बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। एक बार आप इसे बनाकर ज़रूर देखें, बिल्कुल पिज़्ज़ा से कम नहीं है और बहुत अच्छी लगेगी आपको। बड़े और छोटे सबको ये बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।